हेलो स्टुडेंट वेलकम टू अले फ्यू माई यूटूब चैनल मेडिकल एजुकेशन भाई अंकित तो आज के हम वीडियो में देखने वाले हैं यहाँ पर यहाँ पर यह है कि देखें मोडर्न अ माईक्रोबाइलोजी का इनको फादर के नाम से जाना जाता है ठीक है और क्या है बेक्टिरियो लॉजी बेक्टिरियो लॉजी मतलब कि कुछ ना कुछ इन्हें का जो कॉंट्रिब्यूशन है बेक्टिरिया पे इन्होंने एस्टेडी किया इसलिए इनको इनको बेक्टिरियो लॉजी मतलब कि बेक्टिरिया के बारे में एस्टेडी किया ह बैक्टिरिया इन दी प्यूर कॉल्चर देखिए आईसोलेशन जो वर्ड है आईसोलेशन के मतलब होता है कि किसी चीज को अलग करना है ठीक किसी चीज को अलग करना तो यहाँ पर किस चीज का अलग करना है बैक्टिरिया को करना है इन प्यूर कॉल्चर यहाँ पर कल्चर ज होते जैसे की कोई भी बेक्तेरिया हो गया तो उसको सुटेवल कलचर मतलब की एक कुछ Sun को मेडियम दिए जैता हुसको गrones के लिए ठीक है तो उसको एक तरह का नीट्रान सब्सक्राव कराने के लिए और ग्रोगा प्रोपर यहां सक्ष और मोटाइल है की नॉन मोटाइल है तो उसके बारे में पूरा इन्हों ने रोबर कुछ ने पूरा बेक्टिरिया के बारे में बताया था इसलिए इनको फादर आप बेक्टिरियो लॉजी के नाम से जानते हैं तो सेकेंड पॉइंट है इसे कंट्रिब्यूशन इन माइक्रोबेलोजी गीवें बुले ओ ठीक है अब यहां पर फॉस्ट पॉइंट देख रहा है हैं ही डिस्कॉबर्ड वेडियस कॉल्चर मेडिया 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 मतलब क्या हो गया कि माध्या और कल्चर का मतलब होगे ये फोरकश्ट पेसिथसरों अफेस्8 स्वा गार मेडिया और ये ऑगार मेडिया और फॉस्ट पेसिर जाथ का मतलब होगे तो एक और एक शुटेवल इन्वार्मेंट दिया जाता है कि बेक्टरिया प्रोपर वे में ग्रोग और ग्रोग करने के बाद से इडेंटिफाई होगा कि कौन से बेक्टर रिधिया है कैसा नेचर है ग्राम पॉजेटीव है ग्राम नीगेटिव है मुटाइल मतलब कि मोप करने वाल किस टाइप किस नेचर का बेक्टिरिया है उसके बाद से डॉक्टर जो हूँ आपको एंटिवेटिक प्रिस्क्रिप्शन करता है नेक्स्ट पॉइंट है इन 1882 में डिस्कॉबर दी टिवर्कल बेसिलाई ठीक है हम नेक्स्ट के चेप्टर में पढ़ेंगे बेसिलाई जीसे की एक तरह का यह बेक्टिरिया है कोकाई है बेसिलाई है डिपलो कोकाई है उसके बारे में तो इन्होंने 1882 में टिवर्कल बेसिलाई बेक्टिरिया जो है इसके बारे में इन्होंने क्या किया था ठीक पॉइंट है डिस्कॉबर दीस्कॉबर कोजेती और्गनिजम और किस चीज का है को लेरा Гografải शालों के लिए एजैसा सुनने में लगता है या बहुत लोग कानफीयों मुस्थ हलते हैं लेकिन इस में डिफ्रेंसalley यह है कि ढRIA को हम अगर 3 से जादा चार बार तीन से जादा अगर-बाल श्रयाओ या जिसलिएल करते हैं according to WHO लेकिन अगर cholera की बात बोले तो cholera में आपका फूड का पार्टिकल्स आता है और उसका थोड़ा smell जो है इस्टूड का जो smell है वो बिल्कुल change रहता है तो उसको हम cholera करते हैं तो उसका को ले रहा किस कारण से हो रहा है किस और्गनीजम से हो रहा है वोले तो वीव्रियों ठीक है वीव्रियों तो उसके बारे में भी रूबर्ट कुछ नहीं इनका कॉंट्रिब्यूशन है नेक्श्ट पांंट है एरलडव हे इंकिया यह ही ऊनविशन को पैरीटिरिया फिनली और इनका उडिय पनाद मेंदुशनिों आपको पता है कि बहुत सारे infection है, बहुत सारे organism है, micro-organism है, virus है, parasite हो जो अपने human body को affect कर सकता है, तो कुछ ना कुछ उसको identify करने के लिए criteria होता है, जो आपको blood sampling, through blood sampling करके, जैसे कि आपकी बताया कि culture करते हैं, उसके बाद से उसमें क्या होता है कि morphology होता है, उसका bacteria का पूरा nature जाना जाता है, तो उसका investigation का methods की कैसे investigation किया जाएगा, जैसे कि आपको अभी बताया कि for example के लिए कि solid agar media हो गया, solid media, agar media और chocolate media हो गया, तो यह एक तरह से क्या है, उसका investigation का एक तरह का technique है या तरीका इसको भी कह सकते हैं, तो उसके बारे में रोबर्ट कोईच ने अपना contribution दिये हैं, next point है, he introduced a staining technique, ठीक है, a staining technique, staining एक अपने आप में बहुत बड़ा chapter है, जो कि हम next के एक एक करके वीडियो में देखेंगे, आप अभी इतना समझी लेजी कि staining एक ऐसा method से, जो कि लेबरेटरी में बेक्टिरिया को identify किया जाता है, ठीक है, बेक्टिरिया के किस साइज का है, किस सेब का है, और बेक्टिरिया का पोर है, कैसा जो बेक्टिरिया में पोर होता है, जैसे मान लिए कि ये बेक्टिरिया हो गया, अपना contribution दिया था तो आज की वीडियो में यह रहा कि robot कौश का क्या क्या का contribution आ रहा है यह BSE Nursing Microbiology के लिए बहुत important question है और इसके बारे में हम जब next पढ़ेंगे तो जैसे कि solid media, culture media हो गया और standing technique के बारे में हम next करके वीडियो हम पढ़ेंगे तो आज के लिए इस topic में कोई भी आपको doubt है तो please question कीजिए, comments में और वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए, share कीजिए और चैनल को subscribe जरूर करें Thank you